हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम फिर से डिस्कस करने वाले हैं पिछले पाँच सालों के क्वेश्चन पेपर को और जानेंगे कि कौन से टॉपिक से कितने प्रश्न आते हैं और कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, किसकी, अवध विश्वविद्यालय b.Ed 2nd year और पेपर थ्री की। इस वीडियो के बाद हम पेपर टू को डिस्कस करेंगे, लेकिन इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अवध विश्वविद्यालय b.Ed 2nd year और पेपर थ्री। और इसमें हम क्या देखेंगे, पिछले पाँच सालों के क्वेश्चन पेपर को टॉपिक वाइज कि कौन से टॉपिक से कितने प्रश्न आए हैं, कौन से साल प्रश्न पूछा गया है, पार्ट ए में आया है वेरी शॉर्ट, शॉर्ट या लॉन्ग आंसर, कितने नंबर के प्रश्न पूछे गए हैं। तो यह वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कुछ मायनों के लिए, थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं फिर हम चलेंगे क्वेश्चन की तरफ। पहली बात कि इस वीडियो के देखने के बाद आपको कुछ चीजें समझ में आ जाएंगी, जैसे कि कौन से टॉपिक से कितने प्रश्न पूछे जाते हैं, किस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं, प्रश्न बनता कैसे है, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी समझ में आ जाएगा कि कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पॉइंट्स है और क्या आपने वो पढ़ा है या नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस कर दिया और उससे ज़्यादा क्वेश्चन आ जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं इस वीडियो को। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ओके, जो भी हो आप कर देंगे। चले बिना किसी देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको मैंने बताया कि तीन कालीन, बौद्धकालीन, वैदिक कालीन और मुस्लिम कालीन, इन तीनों से हर साल प्रश्न पूछे हैं। पहले इस प्रश्नों को देखिए, हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। पहले इन तीनों के बारे में देखिए, 2017 में भी आया है, 18 में भी आया है, 19 में भी आया है, 20 में भी आया है और 21 में भी आया है, और इन तीनों में से 22 में भी आएगा, आएगा, आएगा 101% इनमें से प्रश्न पूछेगा। तो वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले देखेंगे कि वैदिक कालीन, वैदिक कालीन में कैसे प्रश्न पूछे गए थे। तो दोस्तों वैदिक कालीन पिछले साल यानी कि 2021 में वैदिक कालीन लॉन्ग आंसर में 15 नंबर का एक ही सवाल आपसे पूछा गया था कि वैदिक कालीन शिक्षा प्रणाली की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करिए। ठीक है, वैदिक कालीन की विशेषताएं हो गई। वैदिक कालीन के उद्देश्य 2019 में पूछे गए हैं। वैदिक कालीन शिक्षा के उद्देश्य एवं आदर्श तथा आज के युग में इसकी प्रासंगिकता का विवेचना करिए, 2020 लॉन्ग में पूछा गया है। और वैदिक कालीन शिक्षा का महत्व 2017, सॉरी 2018 शॉर्ट में, और वैदिक कालीन शिक्षा के शैक्षिक निहितार्थों को स्पष्ट करिए, मतलब वही बात हुई, उसके शिक्षा के उद्देश्य, उसके शिक्षा के महत्व के बारे में वर्णन करिए, 2017 के शॉर्ट में पूछा गया था। और समापवर्तन संस्कार, विद्या आरंभ संस्कार और गुरुकुल प्रणाली, तो ये वेरी शॉर्ट में प्रश्न पूछे गए थे। तो देखा आपने वैदिक कालीन से इस प्रकार से देखिए, वैदिक कालीन हो, मुस्लिम कालीन हो या फिर बौद्धिक कालीन हो, मुख्य चीज इसके आदर्श, उद्देश्य, विशेषताएं, गुण और दोष और वर्तमान युग में इसकी प्रासंगिकता, बस इतना ही समझिए। इसमें से हर साल प्रश्न पूछे जाना है। सेम चीज को भी मुस्लिम कालीन में भी रिपीट किया हो गया। मुस्लिम कालीन की अगर हम बात करें तो 2021 वेरी शॉर्ट में आपसे पूछा गया था मुस्लिम कालीन शिक्षा के चार उद्देश्य बताइए। ठीक है, आ, 2020 में पूछा गया था कि मुस्लिम कालीन शिक्षा के उद्देश्य और आदर्श बताइए। और 2018 में पूछा गया था शॉर्ट में, ये सब आठ नंबर में पूछे गए प्रश्न हैं कि मुस्लिम कालीन शिक्षा की विशेषताएं बताइए। और 2019 में भी वेरी शॉर्ट एक नंबर में पूछा गया था कि मकतब और मदरसा पर टिप्पणी करिए, बिस्मिल्लाह रस्म के बारे में पूछा गया था और इस्लामिक शिक्षा का एक परिचय दीजिए, ये पूछा गया था मुस्लिम कालीन के बारे में सत्रह से लेकर इक्कीस तक।
ठीक उसी प्रकार से बुद्धकालीन में भी पूछा गया है। बुद्धकालीन में पूछा गया है कि बौद्धकालीन शिक्षा के उद्देश्य एवं आदर्श की, आदर्श तथा इसकी वर्तमान युग में प्रासंगिकता बताइए, ठीक है, तथा बौद्धकालीन शिक्षा के गुण और बौद्धकालीन शिक्षा की विशेषताएं और श्रवण क्या होता है। तो ये बुद्धकालीन के बारे में पूछा गया। सिंपल सी बात है, आप प्लीज़ इसको याद कर लीजिएगा। और इस वीडियो में हमने बहुत अच्छे से इसको डिस्कस किया था कि तीनों काल की विशेषताएं, आदर्श, उद्देश्य क्या है, इन सब के गुण और दोष के बारे में भी हमने देखा था। और मुझे लगता है कि आपका ये प्रश्न तो बिल्कुल तैयार होगा, आपने पढ़ रखा होगा। तो सत्रह से लेकर इक्कीस तक लगातार ये प्रश्न पूछे गए और इस बार भी आपसे पूछे जाएंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये पॉइंट, ये टॉपिक यहाँ पे क्लियर होता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे अगर आप देखेंगे तो वुड का घोषणा पत्र दोस्तों इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डिस्कस किया जा चुका है। वुड के घोषणा पत्र से कितने साल प्रश्न पूछे गए हैं और कैसे कैसे प्रश्न पूछे गए, एक बार आइए इस पर जरा नजर देखते हैं। तो वुड का घोषणा पत्र किस वर्ष आया था, इसका उद्देश्य क्या, ये वेरी शॉर्ट एक नंबर में पूछा था कि वुड का घोषणा पत्र कब आया था, अठारह सौ छप्पन में, इसका उद्देश्य क्या था, तो भारत की शिक्षा में परिवर्तन लाने के, भारत शिक्षा को आगे बढ़ाने के लिए, तो इसका मुख्य उद्देश्य था। वुड के घोषणा पत्र के गुण और दोष के बारे में बताना था, ठीक है, ये भी शॉर्ट में 2020 के आठ नंबर में पूछा गया था। वुड के घोषणा पत्र का योगदान वेरी शॉर्ट आठ नंबर में पूछा गया था, सॉरी वेरी शॉर्ट एक नंबर में पूछा गया था। वुड के आदेश पत्र की विशेषताएं बताइए, ठीक है, भारतीय शिक्षा के विकास में वुड का घोषणा पत्र की संस्तुतियों का उल्लेख करिए। वुड के घोषणा पत्र का परिचय देते हुए भारतीय शिक्षा पर प्रभाव बताइए। तो वुड के घोषणा पत्र के बारे में कि वुड का घोषणा पत्र क्या होता है, इसकी विशेषताएं, इसका उद्देश्य और भारत की शिक्षा में इसका क्या योगदान रहा, इसके बारे में पूछा गया है कई बार आपसे प्रश्न। और अगला प्रश्न देखते हैं मैकाले मिनट यानी कि मैकाले का विवरण पत्र। सेम यही चीज़ दोस्तों कि भारतीय शिक्षा के संदर्भ में मैकाले के विवरण पत्र की विशेषताएं बताइए, ठीक है, मैकाले के विवरण पत्र का वर्णन करिए, ठीक, दो हज़ार उन्नीस लॉन्ग में पूछा गया, याद रखिए पंद्रह नंबर में ये सवाल पूछा गया। और मैकाले की घोषणा पत्र का प्रभाव बताना था। मैकाले की मैकाले मिनट यानी कि मैकाले मिनट यानी कि मैकाले का विवरण पत्र की विशेषताएं बतानी है। और आ, एक प्रश्न दोस्तों यहाँ पे आता है निश्यांत सिद्धांत। निश्यांत सिद्धांत के बारे में हमने डिस्कस नहीं किया है। वास्तव में ये इसको कहते हैं कि फिल्ट्रेशन थियरी। इन्होंने मैकाले ने एक थ्योरी दी थी जिसको हम फिल्ट्रेशन थ्योरी कहते हैं। उन इसमें उन्होंने कहा था कि भारत के हर एक वर्ग को आपको एक शिक्षा देने की जरूरत नहीं है। मैकाले ने कहा था कि भारत में जो भी है ना सबको मत पढ़ाइए। मैकाले ने कहा था कि जो उच्च वर्ग के लोग हैं, जो हाईली क्लास के लोग हैं, जो अपर क्लास के लोग हैं, आप उनको एजुकेशन दीजिए, नीचे वालों को मत दीजिए। मैकाले ने इस इस पे तर्क ये दिया था कि जो नीचे वाले लोग होते हैं, जो गरीब लोग होते हैं ना, वो हमेशा बड़ों की कॉपी करते हैं, ठीक है, तो आप उनको शिक्षा देंगे तो ये खुद अपनी इच्छा से उनको कॉपी करते हुए शिक्षा की तरफ जुड़ेंगे। तो इस थ्योरी को फिल्ट्रेशन थ्योरी कहते हैं मैकाले का। चूंकि इस पे बहुत ज़्यादा विवाद हुआ था, इसके बहुत गुण और दोष थे, लेकिन अब बस एक बार आपसे पूछा गया है कि फिल्ट्रेशन थ्योरी क्या है मैकाले ने जो दिया था, तो बस ये चीज़ें थी, ठीक है। बाकी मैं उम्मीद करता हूँ कि मैकाले मिनट, मैकाले के विवरण पत्र आपने अक्सर देख लिया होगा, पढ़ लिया होगा, समझ लिया होगा मैकाले के विवरण पत्र क्या था, क्यों आया था, प्राच्य पश्चात विवाद को सॉल्व करने के लिए आया था, उन्होंने इसका हल कैसे निकाला और इसकी विशेषताएं क्या थी, उसका गुण और दोष क्या था, तो ये सारी चीज़ें आपसे पूछा गया है 2017 से लेकर 21 तक। अगला प्रश्न दोस्तों, गोखले बिल और वर्धा शिक्षा योजना। ये आप यूं समझ लीजिए ना कि मैं आपको एक एक क्वेश्चन बता रहा हूँ कि इसमें से एक एक प्रश्न आपको मिलना ही है, हर साल पूछा जाता है, इस साल भी पूछा ही जाएगा। गोखले बिल और वर्धा शिक्षा योजना, ठीक है, तो इसको देखिए कि कितनी बार प्रश्न पूछा है और कैसे कैसे प्रश्न पूछा है। देखिए अगर आप इस पेज को ध्यान से देखेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे 17, 18, 19, 20 और 21 हर साल पूछा गया है ये प्रश्न, ठीक है। कैसे प्रश्न पूछा गया है कि भारत की प्राथमिक शिक्षा में गोखले के योगदान का संक्षिप्त उल्लेख करिए, ठीक है। 2021 में 8 नंबर में पूछा गया था। गोखले बिल का वर्णन तथा प्रारंभिक शिक्षा के क्षेत्र में प्रभाव 2020 में 15 नंबर लॉन्ग में पूछा गया था। प्राथमिक शिक्षा में अन, को अनिवार्य बनाने के लिए गोखले विधेयक की विवेचना कीजिए 2019 वेरी शॉर्ट, और गोखले बिल सार्थकता वेरी शॉर्ट में पूछा गया था। अब आइए वर्धा योजना को देखिए। वर्धा शिक्षा योजना के अभाव पर प्रकाश, सॉरी के उद्भव पर प्रकाश डालते हुए इसकी विशेषताओं को लिखिए। शॉर्ट में पूछा गया था 8 नंबर में। वर्धा शिक्षा योजना 1 नंबर में पूछा गया था। और प्राथमिक शिक्षा में सार्वभौमिक हेतु आ, किस वर्ष कौन सा अभियान प्रारंभ किया गया था, ये 2021 में पूछा गया था। तो दोस्तों आपने देखा कि गोखले बिल और वर्धा शिक्षा योजना कितना इंपॉर्टेंट है। वर्धा शिक्षा योजना और गोखले बिल, गोखले बिल के बारे में इस वीडियो में बात की गई है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपने इसको समझ लिया होगा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं अगले पॉइंट की तरफ। तो जो अगला पॉइंट है वो है आपके यूनिट 4 से रिलेटेड, वो भी देखा जा चुका है, जैसे शांति शिक्षा और समावेशी शिक्षा, लैंगिक मुद्दे, या तीन पॉइंट जो कई बार प्रश्न पूछे गए हैं। तो आइए देखते हैं शांति शिक्षा के बारे में कैसे प्रश्न पूछा गया है। शांति शिक्षा के लिए किस प्रकार भारत की समस्याओं का समाधान में लाभकारी है। देखिए ये 8 नंबर और 15 नंबर में पूछा गया है। 2017 में 15 नंबर और 2018 में आपके 8 नंबर में पूछा गया। अध्यापक शिक्षा हेतु शांति शिक्षा के निहितार्थ की विवेचना करिए कि शांति शिक्षा कैसे इंपॉर्टेंट है अध्यापक के लिए। ओके, समावेशी शिक्षा की अगर हम बात करें कि समावेशी शिक्षा को कैसे पूछा गया, तो देखिए समावेशी शिक्षा के चार उद्देश्य का उल्लेख करिए। समावेशी शिक्षा से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताएं बताइए। समावेशी शिक्षा की टिप्पणी लिखिए। लॉन्ग में पूछा गया था ये दोस्तों 2020 में कि समावेशी शिक्षा पर टिप्पणी लिखिए और समावेशी शिक्षा के अभिप्राय एवं प्रासंगिकता को स्पष्ट करिए, शॉर्ट में पूछा गया था। ठीक है, एक और पॉइंट जो इसमें बचा है वो भी देख लेते हैं, जेंडर इशू यानी कि लैंगिक मुद्दे। तो लैंगिक मुद्दे के बारे में, लैंगिक मुद्दे से आप क्या समझते हैं, 2021 8 नंबर में पूछा गया है। लैंगिक मुद्दे के मुख्य बिंदु कौन से हैं, ये भी शॉर्ट में पूछा गया है। लैंगिक मुद्दे पर संक्षिप्त नोट्स लिखिए या टिप्पणी करिए। लैंगिक विभेद के कारण बताइए और शिक्षा में लैंगिक समानता क्या। तो देखा आपने इन तीनों पॉइंट जैसे कि शांति शिक्षा, समावेशी शिक्षा और लैंगिक मुद्दे, इससे कितने बार प्रश्न पूछे गए हैं और अच्छे खासे प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। और ये एक ऐसा टॉपिक है, एक बार इस वीडियो को देखेंगे ना आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है, बहुत ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ से दोस्तों कुछ आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक मिलेंगे जिस पर आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, थोड़ी सी स्टडी करनी पड़ेगी। वो चीज़ें क्या है, जैसे ओके नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क यानी कि राष्ट्रीय रूप राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005, इसको भी हालांकि हमने इस वीडियो में देखा है, लेकिन हाँ ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए कैसे प्रश्न पूछा गया आपसे।
जैसे पूछा गया राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के प्रमुख उद्देश्यों का वर्णन करिए, ठीक है। फिर से वही बात एक लॉन्ग में पूछा गया था कि नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 की व्याख्या करिए, ठीक है, और राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा के बारे में बताइए। तो देखिए इसको भी पूछा गया है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, और आई होप कि आपने इसको समझ लिया होगा। अब एक जो पॉइंट है उसमें आ, थोड़ा सा ना कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कुछ विद्यालय, महाविद्यालय, यूनिवर्सिटीज़ के बारे में पूछा जाता है। जैसे इस आ, इस पेपर में आपसे एनसीईआरटी के बारे में पूछा जाता है कि एनसीईआरटी के बारे में आप क्या समझते हैं, एनसीईआरटी की भूमिका का वर्णन करिए। यह प्रश्न 2017, 19 और 21 में शॉर्ट में पूछा गया है, ठीक है दोस्तों। इग्नू के बारे में पूछा जाता है, इग्नू के बारे में 2017-18 में, हालांकि 18 के बाद से नहीं पूछा गया, लेकिन हाँ इग्नू के बारे में हो सकता है इस बार पूछ ले कि इग्नू का मतलब क्या होता है, वहाँ की शिक्षा व्यवस्था कैसी है। एकलव्य संक्षिप्त, एकलव्य पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ये 2021 के लॉन्ग में पूछा गया था, 2020 के शॉर्ट में पूछा गया था, काफ़ी इस बार के पूछे जा रहे हैं। एकलव्य शिक्षा योजना, एकलव्य क्या है। एनसीटीई के बारे में पूछा गया है दोस्तों, एनसीटीई की भूमिका, एनसीटी क्या है, एनसीटी पर टिप्पणी लिखिए, 2020 लॉन्ग में, 21 शॉर्ट में, ये भी पूछा गया आपसे कई बार, 15 नंबर तक पूछा गया 2021 लॉन्ग में, ठीक है। अब यहाँ पे यूनेस्को के, यूनेस्को के अधिगम के स्तंभों की समीक्षा करिए, यूनेस्को के बारे में पूछा गया है। वनस्पति विद्यालय, वनस्पति विद्यालय के बारे में, वनस्थली विद्यापीठ के बारे में पूछा गया है, ठीक है। आप देख सकते हैं सत्रह बीस, सॉरी सत्रह बीस उन्नीस इक्कीस में भी पूछा गया, इक्कीस के लॉन्ग में पूछा गया था, ठीक है, कि वनस्थली विद्यापीठ के बारे में बताइए। और एसएनडीटी के बारे में महिला विश्वविद्यालय पर टिप्पणी लिखने के लिए कहा था। तो दोस्तों ये जो पॉइंट्स है ना, जैसे कि आपका NCERT, IGNOU, Eklavya, NCT, UNESCO, Banasthali, SNDT, ठीक है, इसके बारे में आपसे अक्सर सवाल पूछा जा रहा है। एनआईओएस और नालंदा, नालंदा विश्वविद्यालय पर भी संक्षिप्त टिप्पणी लिखने के लिए पूछता है और एनआईओएस के बारे में। तो ये जो टॉपिक है ना, इसको थोड़ा सा आपको खुद से मेहनत करके समझना पड़ेगा। मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा एक वीडियो में इन सबको, लेकिन क्या है ना कि इस टॉपिक को हम बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं कर सकते क्योंकि ये टोटली थ्योरी और समझने वाली चीज़ होती है, ठीक है, फिर भी हम कोशिश करेंगे, ठीक है। अब हम चलते हैं कुछ और पॉइंट्स को। वीडियो लंबी हो रही है बट फाइन, ख़त्म करना है क्योंकि सारे पिछले पाँच सालों को हमने रिसर्च करा है, पाँच साल के क्वेश्चन पेपर देख रहे हैं हम लोग। तो अब इस वीडियो को हम खत्म करेंगे। दो चार और पॉइंट, जैसे चार्ट, जैसे चार्टर्ड एक्ट, चार्टर्ड एक्ट 1813, इसके बारे में बात किया जा चुका है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि भारतीय शिक्षा के प्रसार हेतु चार्टर्ड एक्ट 1813 के योगदान को लिखिए, और ये लॉन्ग में पूछा गया था 2019 में, सॉरी 2021 में, और चार्टर्ड एक्ट के बारे में एक नंबर में भी प्रश्न पूछा गया। चार्टर्ड एक्ट वही 1813 ईस्वी में जो चार्टर्ड एक्ट लागू हुआ था, ईस्ट इंडिया कंपनी को कहा गया था कि आप भारतीय शिक्षा में पैसे खर्च करिए, यही तो चार्टर्ड एक्ट है। और चार्टर्ड एक्ट क्या होता है, कंपनी को अधिकार देती है कि वो भारत में क्या क्या कर सकती है, और ये हर 20 साल के बाद होता है चार्टर्ड एक्ट आज्ञा पत्र, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। चलिए नेशनल एजुकेशन मूवमेंट, राष्ट्र भारतीय सॉरी भारत में राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन के कारणों का उल्लेख करिए। नेशनल एजुकेशन मूवमेंट, राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन के कारणों का उल्लेख करने के लिए इक्कीस में पूछा गया था। और प्राच्य पश्चात विवाद, तो ये तो मेरे वीडियो देखने वाले हर एक बच्चा प्राच्य पश्चात विवाद पे खूब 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 लिखेगा, ठीक है, ये भी आपसे पूछा गया था।
चलिए अब अब कुछ पॉइंट्स और रह गए हैं, जैसे कि शिक्षा आयोग और शिक्षा आयोग के बारे में, जैसे माध्यमिक शिक्षा आयोग क्या होता है, तो माध्यमिक शिक्षा आयोग के बारे में कैसे प्रश्न पूछा गया है कि माध्यमिक शिक्षा आयोग के चार प्रमुख समस्याओं को लिखिए। माध्यमिक शिक्षा आयोग, भारत में माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना तथा संस्तुतियों का व्याख्या करिए। माध्यमिक शिक्षा आयोग का उद्देश्य लिखिए। माध्यमिक शिक्षा आयोग क्या है और भारतीय शिक्षा आयोग की सूक्ष्म समीक्षा करिए। भारतीय शिक्षा आयोग और माध्यमिक शिक्षा आयोग बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, आता है ये प्रश्न आता है। हाँ, इस पर वीडियो नहीं बनी है मगर बहुत जल्द बनेगी, लेकिन ये प्रश्न आता है, आपको पढ़ना है, आप जरूर इसको पढ़िएगा, माध्यमिक शिक्षा आयोग और भारत में शिक्षा आयोग, ठीक है। चलिए, शिक्षा के संवैधानिक प्रधान, देखिए आपके संविधान में शिक्षा को किस तरह से बताया गया है, किस तरह से वर्णन किया गया है और आपके शिक्षा में, आपके आपके संविधान में शिक्षा का क्या प्रावधान रखा गया है, इसके बारे में प्रश्न आपसे पूछा गया है कि भारतीय संविधान में शिक्षा संबंधित प्रावधानों का उल्लेख करिए और संविधान के मूल्य टिप्पणी करिए और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 45 के प्रावधानों का उल्लेख करिए। तो देखिए भारत के संविधान अनुच्छेद 45 में आपको शिक्षा के बारे में बताया गया है, जैसे प्राथमिक शिक्षा और अनिवार्य शिक्षा के बारे में, तो उसके आपको उल्लेख करना है, ठीक है। तो ये हो गई। चलिए वीडियो को खत्म करेंगे इस लास्ट पॉइंट के साथ कि शिक्षा, सर्व शिक्षा अभियान, सब पढ़े सब बढ़े, इसके बारे में प्रश्न पूछा है आपसे। तो इसको आप देख सकते हैं 2018, 20 और 19 में भी पूछा गया है कि सर्व शिक्षा अभियान के क्या उद्देश्य और लक्ष्य हैं, ठीक है। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड और मत, अच्छा हाँ एक पॉइंट तो भूल गए हम, वो था कि मध्यमान मिड डे मील के बारे में, तो मिड डे मील के बारे में भी अक्सर प्रश्न पूछा जाता है। तो दोस्तों ओवरऑल ये सारे क्वेश्चन हैं, ठीक है। अब देखिए वीडियो को खत्म करेंगे, बहुत ज़्यादा लंबा नहीं लेंगे, एक समराइज करते हैं। अब समराइज में आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, बिल्कुल घबराइएगा मत। अगर आपको लग रहा है कि यार इतना सब कुछ पढ़ना है, नहीं नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ, ये सारे वो प्रश्न हैं जो ऑप्शन के साथ भी दिए जाते हैं, मैंने उन प्रश्नों को भी रखा है। अगर आपके इसका हाफ भी पढ़ लेते हैं ना, इजीली आप निकाल लेंगे। अब मैं आपको चीजें बता रहा हूँ। देखिए तीनों जो कालीन कालीन शिक्षाएं, वैदिक कालीन, बौद्ध कालीन, मुस्लिम कालीन, ये आपने क्लियर कर लिया, बहुत अच्छा। अगर आपने ये क्लियर कर लिया तो 20 नंबर आपका कहीं नहीं गया, ये मेरी तरफ से गारंटी है, ठीक है। इसके बाद आइए, चार्टर्ड एक्ट आपने पढ़ लिया, मैकाले का मिनट आपने पढ़ लिया, मैकाले विवरण पत्र, वुड का घोषणा पत्र पढ़ लिया आपने, प्राच्य पश्चात विवाद भी उसी में आ जाता है। इन सारे चीज़ों को देख लिए तो इनसे कम से कम आपको दो प्रश्न मिल जाएंगे, गारंटी मिलेंगे, अथवा करके भी देता है, तो इसको पढ़ लिए, काम खत्म हो गया। गोखले बिल, वर्धा शिक्षा योजना, अच्छी बात है। उसके बाद नेशनल एजुकेशन मूवमेंट, ठीक है, या फिर राष्ट्रीय राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005, इसको पढ़िए। और उसके बाद माध्यमिक शिक्षा परिषद क्या होता है और भारत में शिक्षा परिषद क्या है, इन चीज़ों को पढ़िए, बस आपकी टॉपिक खत्म। और लास्ट में आप इन चारों को पढ़ लीजिएगा, जैसे कि पीस एजुकेशन क्या है, इसको बारे में बहुत पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। शांति शिक्षा क्या होता है, जहाँ पे पूरे देश में, पूरे राष्ट्र में शांति स्थापित करने की बात की जाती है। समावेशी शिक्षा, इंक्लूसिव एजुकेशन, हर एक वर्ग के बालक को जो फिजिकली हैंडीकैप हो या फिजिकली चैलेंज हो, सबको एक साथ, तो समावेशी शिक्षा। लैंगिक मुद्दे, जैसे कि कुछ लड़का और लड़की में विभेद करते हैं, तो बहुत घबराने की बात नहीं है। मैं इसका पीडीएफ आपको अपने डिस्क्रिप्शन में एक टेलीग्राम लिंक है, वहां से आप ज्वाइन करिए, मैं अपने टेलीग्राम में इसका पीडीएफ भेजूंगा। आप इसको जब देखेंगे ना तो बहुत आसान है, बहुत ईजिली हो जाएगा, ठीक है। बस आप रेगुलर थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत पढ़ते रहिएगा, ऐसा मत करिएगा क्योंकि एग्जाम बहुत करीब है आपके, ऐसा मत करिएगा कि हम अरे चलो ठीक है।
आप थोड़ा बहुत बस देखते रहिए, इन्हीं से प्रश्न पूछे जाएंगे, बहुत आसान से प्रश्न पूछे जाएंगे। जब एग्जाम होगा तब भी हम मिलेंगे यहाँ पे, एग्जाम के बाद भी मिलेंगे और रिजल्ट के टाइम भी हम यहीं मिलेंगे, हम कहीं नहीं जाने वाले। तो बिल्कुल टेंशन फ्री होके एक एक करके वो डिवाइड एंड रूल का थियरी अपनाइए, थोड़ा थोड़ा डिवाइड करके पढ़िए और बस क्लियर कर लीजिए, ठीक है। तो इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही। मेरी कोशिश ये नहीं थी कि मैं आपको डराऊं या इतने सारे क्वेश्चन दिखाऊं, मेरी कोशिश थी कि यार मैं आपको बताऊं कि प्रश्न पूछे कैसे जाते हैं। और बिल्कुल घबराइए मत, आपका पेपर बहुत अच्छा होगा, ठीक है। तो आप कमेंट में बताइए मुझे कि कैसी लगी ये वीडियो, आपको जानकारी कैसी लगी, आपने कितना प्रिपेयर कर लिया या नहीं किया। बाकी मेरे चैनल पे देखेंगे तो मेरे यूट्यूब के चैनल पे एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पे मैंने R M L U B Ed second year के 3rd पेपर का आपको वीडियो बनाया। वहाँ पे आप जाएंगे तो 3rd पेपर में बहुत सारे वीडियोस ऐसे आपको मिल जाएंगे, आप वहाँ से देख के समझ जाइएगा और फिर आप अपने एग्जाम में लिख के आइएगा, ठीक है। इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे। उम्मीद है दोस्तों आपको अच्छी लगी होगी वीडियो, पसंद आई होगी, कुछ समझ आया होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ कमेंट में अपनी राय दें, सब्सक्राइब करें चैनल को, लाइक करें वीडियो को और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, बाय बाय।